नमस्कार मैं सुमंत का स्यप एस्ट्र वास्तु कंसल्टेंट अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ आपके सामने 16 जोन के अधार पर बना हुआ एक घर का मैप है इसमें आपको डैरेक्शन बता देता हूँ यहां से नॉर्थ है नॉर्थ नॉर्थ नॉ साउथ वेस्ट वेस्ट साउथ वेस्ट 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 नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट और यहां नॉर्थ यहां मैं सिर्फ एक पॉइंट इस वीडियो के माध्यम से आपसे डिसकस करूंगा कि कैसे सिर्फ एक बेड़ पर आदमी के सोने का पोजीशन बदलने से समस्याएं उसकी खत्म हो गई यहाँ देखे एक बेड है जो मैंने दिखाया हुआ है इस बेड का इस लाइन से बेड डिवाइड हो रहा है यह हिस्सा इधर साउसाउथ हिस्ट में है और इधर साउथ हिस्ट में है यह बेड लगवग साथ फिट ऐसे लंबाई है तीन फिट का लगवग का हिस्सा इधर पड़ रहा है चार फिट का इधर हिस्सा आ रहा है यह जो मेरे क्लाइंट है यह इस हिस्से में इस सरफ सोते थे और मैंने इनकी कुंडिली कैथारपी ने सेजेस्ट किया इस हिस्से में सोने के लिए और उसके बाद से इनकी काफी समस्याएं जो टेंसन थी वो खत्म हो गई ऐसा इसलिए क्योंकि यह इधर सोने पर साउथ हिस्ट वाले हिस्से में सोते थे साउथ हिस्ट जो है इनकी कुंडली के आठ्वे भाव को बताता है प्रतेक वेक्ति की कुंडली के आधार पर उसका वास्तु होता है यहीं advanced astro वास्तु remedies का लाता है आठ्वा भाव किसी के लिए भी tension का होता है समस्याओं का होता है और आठ्वा भाव active हो जाता है तो फिर समस्याइं किसी भी प्रकार के हो सकती हैं चाहें health से related हो, relations से related हो या business से related हो इस प्रकार इस हिस्से में सोने के पश्चात 8,000 एक्टिव हो जा रहा था और काफी दिन तक ये इधर ही सूते आ रहे थे जब मैंने इनके घर का नक्सा बनाया और इस बेट का जैसे ही देखा मुझे समस्याइं समझ में आ गई मैंने इनको बोला पहले सोने का पोजिशन इधर करें इधर करने के पश्चात इनका बेट साउथ साउथ हिस्ट में आया जो इनके लिए बहुत ही अच्छा है अब यहां सोने के पश्चात इक आफी अच्छा फिल किया धीरे धीरे एक आएक कोई चमतकार तो होता नहीं है लगवक सदार दस दिन के बाद इनको बहुत ही अच्छा फिल हुआ और उन्होंनों मुझसे आगे अपने घर के वास्तू के लिए क्योंकि मैंने सिर्फ पहले नक्सा बना के और सिर्फ यहीं एक चीजी ने सर्जेस्ट किया था बाकि कुछ भी मैंने नहीं कहा कहां क्या करना है क्या क्याद रेमिडिस करने यह सब कुछ नहीं بتाया सिर्फ इदना करने के परस्तात एक आफी प्रभावित हुए उसके बाद इनके घर का बाकी जो वास्तु के रेमेडिस थे वो काम मैंने किया इस वीडियो के माध्यम से मैं सिर्फ आपको यहीं बताना चाहता हूँ कि घर नहीं बेड पर भी जैसे यह स्थिति आपके सामने दिख रही है कि बेड की स्थिति पर सोने की स्थिति बदलने के परस्चात भी वेक्ति गुलावयाहानी हो सकती है इस प्रकार एडवांस एस्ट्रो वास्तू हमारे जीवन में बहुत ही सटीक और आश्चर जनक प्रभाव डालता है बने रहे मिलते हैं कुछ और वीडियो के साथ